नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं गाय टेकरी क्या है, ये कहाँ स्थित है, यहाँ की गाय इंसानों को देखकर डर जाती है। तीन किलोमीटर लंबा और चौड़ा है ये अनोखा द्वीप। तो साथियों, गाय टेकरी के बारे में हम इस वीडियो में जानकारी करने वाले हैं। गाय टेकरी कहाँ स्थित है और यहाँ पर और क्या-क्या पाए जाते हैं। यदि आप राजस्थान निवासी हैं तो इस वीडियो को एक बार आप ज़रूर देखें। यदि आप राजस्थान में रहते हैं और इस जगह से अनभिज्ञ हैं, कभी नहीं देखी है, तो इसको जाकर एक बार ज़रूर देखें। इसकी संपूर्ण जानकारी को हम इस वीडियो में साझा करने वाले हैं, तो बने रहिए मेरे साथ। तो जो गाय टेकरी है वो प्रताप सागर का छः किलोमीटर टापू अमेजन जैसा सघन और करीब तीन किलोमीटर लंबा और इतना ही चौड़ा है। ये टापू है जो कि तीन किलोमीटर लंबा और चौड़ा है। यहाँ पर अमेजन जो वन पाए जाते हैं उनके जैसी सघन वनस्पति है। ये देखिए, यहाँ एक ड्रोन से लिया गया चित्र हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए वन दिखाई दे रहे हैं, इस प्रकार के वन है यहाँ। यहाँ पर अनेक जीव पाए जाते हैं, जैसे गायें भी हैं यहाँ। तो सबसे पहले ये एक गांव था, उस गांव के नाम के बारे में हम आपको बताएंगे, उसकी डिटेल भी बताएंगे। तो जैसे ही वो गांव डूब गया पानी में और उसके बाद में यहाँ पर एक टापू बन गया। टापू के ऊपर बहुत सारे जानवर रहते हैं, मगरमच्छ रहते हैं। यहाँ देखिए, अमेजन के जंगलों की तरह घने पेड़ों से ढका हुआ रावतभाटा से 40 किलोमीटर दूर बांध से स्टीमर या नाव के सहारे आपको 10 किलोमीटर की यात्रा करके ही आप यहाँ पहुँच सकते हैं। टापू पर अनेक मगरमच्छ रहते हैं, जहरीले सांप रहते हैं और अजगर पक्षी, जंगली जानवर, सैकड़ों गायों का बसेरा है। देखिए यहाँ पर सैकड़ों गायें रहती है, इसलिए यहाँ इसका नाम भी गाय टेकरी रख दिया गया है। यह खूबसूरत भी है। यहाँ सर्दी सर्दी में लाखों पक्षी भी आते हैं। यहाँ की गाय इंसान को देखकर डर जाती है। चित्तौड़गढ़ के रावतभाटा जिले में महाराणा प्रताप सागर बांध के ये अंदर स्थित है। यह आइलैंड गाय टेकरी है। करीब तीन किलोमीटर लंबा और तीन किलोमीटर चौड़ा ही ये है। पशु विशेषज्ञों के लिए जो ये गायों का व्यवहार है ये अनुसंधान का विषय बन गया है कि क्यों ये गाय इंसान को देखकर डर जाती है। साथियों, हम मान सकते हैं कि जैसे कोई जो पशु है उसने इंसान नहीं देखा हो और वो इंसान को देख ले तो वो उसको देखकर डर सकता है। शायद यही इन गायों के साथ होता होगा, लेकिन ये जो विषय है वो अनुसंधान का विषय बन गया है। आने वाले गांवों को यहाँ शिफ्ट कर दिया गया है। ये जो पानी है इसके समक्ष जो गांव आते हैं उनको यहाँ से हटा दिया गया है, दूर अलग शिफ्ट कर दिया गया है। जब पानी आया तो यहाँ के गांव डूब गए थे। टेकड़ी गांव या टापू बन गया था। टेकड़ी में कुछ गायें छूट गई थी। पचपन साल में इनकी संख्या बढ़ती रही और आज यहाँ पर सैकड़ों गाय है, इसलिए इसका नाम भी गाय टेकरी हो गया है। उन्नीस सौ तिरपन में एक ये गांव था, इसके पास मातासरा गांव था जो पूरा पानी में डूब गया, मगर ये शहर से शहर के साथ ही टापू में बदल गया। इस तरह से वे समान हैं, नंबर तो वे हैं। ये खतरनाक भी है ताकि यह लोगों के लिए खतरा पैदा कर सके। यहाँ पर जो गो है जिसको हम विष खोपड़ा भी कहते हैं वो यहाँ पर रहते हैं। यहाँ पर गाय रहती है और यहाँ आम के वृक्ष हैं जो अमेजन के समान सम सघन है, इसलिए इसको अमेजन भी कहा जाता है राजस्थान का। तो ये देखिए आपको यहाँ गाय दिखाई दे रही है। Six kilometre island of Pratap Sagar as dense as Amazon. Amazon के समान ये घना है। लगभग तीन किलोमीटर लंबा और तीन किलोमीटर ये चौड़ा है। तो ये लंबाई चौड़ाई आपको याद हो गई होगी, इसलिए इसको राणा जो अमेजन है राजस्थान का वो भी कहते हैं। तो साथियों, इस वीडियो में केवल इतना ही। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।